तो अगर हमें अपने बाइनरी नंबर को octal में कन्वर्ट करना है तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग जो भी नंबर बाइनरी में गिवन है तो उसको हम लोग लेफ़्ट से लेते हैं, बाएँ तरफ़ से शुरू करेंगे और तीन तीन का सेट बनाएँगे। जैसे हमारे पास जो नंबर है, वो नंबर अगर मैं पढ़ूं तो इधर से हम लोग तो हम लोग पढ़ते हैं लेफ़्ट से पढ़ते हैं तो one one zero one zero zero one zero one zero, sorry मैंने गलत, राइट से हम लोग बनाना शुरू करेंगे, लेकिन जब पेयर ट्रिपलेट बनाएँगे, तीन तीन का सेट बनाएँगे, तो हम लोग इसको क्या बनाएँगे, तीन तीन का सेट बनाएँगे अपने नंबर के राइट हैंड साइड से, मतलब दाहिने साइड से। तो यहाँ देखिए ज़ीरो वन ज़ीरो वो एक सेट में चला गया, उसके बाद जो बचा आप लोग वन ज़ीरो वन, तो वन ज़ीरो वन एक साथ हो गया, उसके बाद आपका आपका फिर उसके बाद ज़ीरो वन बचा अकेला नंबर। तो अगर किसी नंबर को आप लोग तीन तीन का सेट जब आप राइट हैंड साइड से बनाना शुरू करते हैं तो हो सकता है लास्ट में आने वाले नंबर के साथ कोई नंबर अकेला पड़ जाए या उसके साथ एक या दो ही नंबर पड़े। तो हम जितने नंबर कम पड़ रहे हैं उतने जीरोस को उसमें ऐड कर देते हैं। तो इस तरह से हम लोग जब करेंगे तो देखिए इस नंबर को फिर से हम लोग का जो नंबर है उसमें राइट हैंड साइड से हम लोग तीन तीन का सेट बनाएँगे तो ज़ीरो वन ज़ीरो, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो एक साथ हो गया, वन ज़ीरो वन, और सबसे जो एंड में वन था वो अकेला था, तो हमने उसके साथ में दो जीरोस को ऐड कर दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर जो हमारा नंबर है जो तीन तीन का सेट बना हुआ उस तीन नंबर जो बाइनरी में है वो नंबर हमारा बाइनरी में है, उस नंबर को हम लोग क्या करेंगे, उसको उसके उसके डेसिमल इक्विवेलेंट में कन्वर्ट कर देंगे, उसको हम लोग उसके डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। इसी तरह से अगर हम लोग को किसी डेसिमल, किसी नंबर को, बाइनरी नंबर को अगर हम लोग को hexadecimal में कन्वर्ट करना है, अगर बाइनरी नंबर को hexadecimal में कन्वर्ट करना है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सीधे उस बाइनरी नंबर को राइट हैंड साइड से चार चार के सेट में डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे, चार चार के सेट में डिवाइड करेंगे। तो जैसे अगर वही नंबर हम लोग लेते हैं और अब इसको हमको कन्वर्ट करना है एक हम लोग को किसमें, हम लोग hexadecimal नंबर में कन्वर्ट करना है, बाइनरी नंबर को hexadecimal में कन्वर्ट करना है, तो राइट हैंड साइड से चार चार के सेट बनाएँगे। तो जब चार चार के सेट बनाएँगे तो हमारा नंबर वही है, उसमें देखिए वन वन ज़ीरो वन एक साथ हो गए, उसके बाद आपका वन ज़ीरो वन ज़ीरो ये एक साथ हो गया, लास्ट में हमारे जो नंबर आ रहा था वो केवल दो ही नंबर थे, वन ज़ीरो, तो केवल वन ज़ीरो बच रहा था, तो हम लोगों ने उस नंबर को में दो जीरोस को ऐड कर दिया। अब जो बाइनरी नंबर जो बचा है उसको हम लोग उसके डेसिमल इक्विवेलेंट से कन्वर्ट कर देंगे। तो डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करना बहुत आसान होता है। इसको कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो भी बाइनरी नंबर है उसको डिजिट को प्लेस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे मान लीजिए आपको बाइनरी में नंबर है one one zero one, one one zero one, तो इसमें इसमें अब जैसे कि नंबर हम लोग बात कर रहे हैं, मान लीजिए वन ज़ीरो वन ज़ीरो और इसको हमको कन्वर्ट करना है, हमको डेसिमल इक्विवेलेंट पता करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, प्लेस वैल्यू को डिजिट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो वन वन ज़ीरो वन है तो क्या होगा, डिजिट कौन कौन से हमारे, वन फिर वन फिर ज़ीरो फिर वन। मान लीजिए इसका हमको पता करना है कि इसका डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होगा, hexadecimal इक्विवेलेंट क्या होगा। तो इसको हम लोग थर्ड पहले डेसिमल में पता कर लीजिए क्या होगा। ये हमारा जाएगा two raise to the power zero, two raise to one, two raise to power two, two raise to power three, चारों डिजिट की प्लेस वैल्यू ये हो गई। अब two raise to the power three cross one, two raise to the power two cross one, फिर two raise to two cross zero और two raise to power zero cross one, सबको जोड़ेंगे तो हमारा नंबर आएगा थर्टीन। लेकिन हम लोग hexadecimal में कन्वर्ट कर रहे हैं तो hexadecimal में थर्टीन को हम लोग डी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो आप इसको लिख देंगे डी, तो हमारा नंबर हो जाएगा two five and D hexadecimal में। तो अगर हमको किसी बाइनरी नंबर को octal में कन्वर्ट करना होता है तो हम लोग राइट हैंड साइड से तीन तीन का सेट बनाते हैं। अगर हमको बाइनरी नंबर को hexadecimal में कन्वर्ट करना होता है तो हम लोग राइट हैंड साइड से चार चार का सेट बनाते हैं, और उसके बाद जो सेट हमें मिलता है उसको हम लोग करस्पॉन्डिंगली octal में कन्वर्ट करना है तो octal इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करते हैं, hexadecimal में कन्वर्ट करना है तो hexadecimal में कन्वर्ट नंबर में कन्वर्ट करते हैं। तो ये चीजें हो गई। अब एक और नंबर मान लीजिए लेते हैं कि इसमें अगर कोई नंबर को हेक्सा और hexadecimal से बाइनरी में कन्वर्ट करना है या octal से बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो हम लोग इसका उल्टा करते हैं। अभी तक हमने जो किया था किसी बाइनरी नंबर को octal और hexadecimal में कन्वर्ट किया था, लेकिन अगर मान लीजिए उल्टा बोल दिया जाए कि आपसे octal नंबर को आप लोग बाइनरी में कन्वर्ट करिए या hexadecimal नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करिए, तब हम लोग क्या करते हैं, इसका रिवर्स करते हैं। Octal में तीन का सेट होता है और hexadecimal में चार का सेट, ये मोटा मोटा याद रखिए आप लोग। तो इसका रिवर्स करेंगे। अगर किसी hexadecimal नंबर को हमारे बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो मान लीजिए hexadecimal नंबर हमारा है ए थ्री डी नाइन, तो मैंने आपको बताया था ए मतलब टेन, बी मतलब इलेवन, सी मतलब ट्वेल्व, डी मतलब थर्टीन, ई मतलब फोर्टीन, एफ मतलब फिफ्टीन। तो सीधे सीधे आप लोग जान गए ए थ्री डी नाइन है, तो ए मतलब होता है टेन और डी मतलब होता है थर्टीन। तो आप लोग देखेंगे कि ए मतलब टेन हो गया, तो टेन को हम लोग बाइनरी में कैसे लिखेंगे, तो इसका सिंपल तरीका है टेन को किसी किसी नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो उसको डेसिमल नंबर ए आपका जो टर्म है उसको हम लोग सीधे बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए ए मतलब लिखिए टेन और टेन को टू से डिवाइड करिए, टू फाइव जो टेन, तो रिमाइंडर जीरो, फिर टू टू जो फोर, रिमाइंडर फिर वन, फिर टू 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 जो फोर, रिमाइंडर वन, फिर आपका हो जाएगा, ये आप लोग जैसे डिवाइड करेंगे टेन को मान लीजिए लिया, तो हम लोग क्या करते हैं बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए उस नंबर को टू से कन्वर्ट डिवाइड करेंगे, तो हम लोग डेसिमल में टेन के इक्विवेलेंट है, तो डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन में आपने पढ़ा था किसी नंबर को डेसिमल से बाइनरी कन्वर्ट करना है। अब आप बोलेंगे कि ये hexadecimal में ए लिखा हुआ है, तो उसको हम उसके इक्विवेलेंट hexadecimal डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। ए हमारा होता है टेन, तो उसका डेसिमल इक्विवेलेंट है टेन, तो उसका बाइनरी क्या होगा, तो हम उस नंबर को टू से डिवाइड करेंगे, तो टेन से डिवाइड कर को टू से डिवाइड करेंगे टू फाइव जो टेन, तो रिमाइंडर कितना आएगा जीरो, तो पहला नंबर हो गया जीरो।
उसके बाद फाइव तो अब फिर फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू जब फोर तो रिमाइंडर आएगा वन फिर ठीक है, फिर उसके बाद फिर टू को टू से डिवाइड करेंगे, टू टू जब टू वन जब टू और रिमाइंडर ज़ीरो, फिर टू ज़ीरो जब ज़ीरो और रिमाइंडर वन। तो फाइनली टेन को हमने कन्वर्ट कर दिया वन ज़ीरो वन ज़ीरो। इसी तरह मान लीजिए थ्री होगा, थ्री भी कन्वर्ट करना है तो थ्री को टू से डिवाइड करिए, टू वन जो टू ज़ीरो, क्या टू टू वन जो टू रिमाइंडर वन, फिर टू ज़ीरो जो ज़ीरो रिमाइंडर वन। तो आप डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्ट करने का प्रोसीजर देख लेंगे। अगर किसी को थोड़ा सा डाउट है तो हो सकता है, क्योंकि आप लोग इसमें घबराना नहीं है, आराम से करना है, डिवाइड करके निकाल लेंगे। थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद ये सारी चीजें याद हो जाएँगी। और फिर इसी तरह थर्टीन का बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है वन वन ज़ीरो वन और नाइन का है वन डबल ज़ीरो वन। तो इस तरह से इसको कन्वर्ट कर लिया जाएगा। ठीक, अब जैसे मान लीजिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं। मान लीजिए एक नंबर है हमारे पास six three double zero seven six, ये octal नंबर है और इस octal नंबर को हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो हम जितने भी डिजिट्स हैं six three zero zero seven six, हर नंबर के करस्पॉन्डिंगली तीन बिट का बाइनरी इक्विवेलेंट लिखेंगे। जैसे सिक्स को बाइनरी में लिखते हैं वन वन ज़ीरो, सेवन को लिखते हैं वन वन वन, ज़ीरो को हम लोग थ्री बिट में रिप्रेजेंट करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो को वही थ्री बिट में ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, थ्री को लिखेंगे ज़ीरो वन वन और सिक्स को लिखेंगे वन वन ज़ीरो। अगर किसी को बहुत परेशानी हो रही है बार बार कन्वर्ट करने में तो वो इस चीज को याद भी कर सकता है। थोड़ी प्रैक्टिस के बाद ये चीज याद भी हो जाती है कि वन का एटलीस्ट वन टू नाइन का बाइनरी रिप्रेजेंटेशन आपको याद कर लेना ज्यादा आसान पड़ेगा। और फिर फाइनली सारे नंबर को हम एक साथ लिख देंगे तो वो उसका बाइनरी इक्विवेलेंट हो जाएगा। ये तो हुआ binary to octal, octal to binary, या आपने पढ़ा binary to hexadecimal and hexadecimal to binary. तो ये तो इनके बीच की बात हुई। लेकिन अब एक लेवल बचा आपका कि अगर octal को आपको hexadecimal को octal में कन्वर्ट करना है या octal को hexadecimal में कन्वर्ट करना है, तो ये कन्वर्जन जो होता है डायरेक्ट नहीं हो पाता है। इस कन्वर्जन को करते समय पहले आप hexadecimal को कन्वर्ट करते हैं। अगर मान लीजिए आपको hexadecimal से octal में जाना है तो पहले आप hexadecimal को कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में, फिर बाइनरी से आप कन्वर्ट होंगे octal में। और अगर आपको octal से hexadecimal जाना है तो पहले आप octal से जाएँगे बाइनरी में, फिर बाइनरी से hexadecimal. मतलब बाइनरी जो होता है वो हमारा इंटरमीडिएट लेवल होता है, कन्वर्टर का काम करता है, जो octal टू hexadecimal या hexadecimal टू octal में जाने में आपकी हेल्प करता है। मतलब डायरेक्ट कन्वर्जन नहीं होगा, हमेशा पहले आप बाइनरी में जाएँगे फिर उसके बाद दूसरे फॉर्म में जाएँगे। तो अगर मान लीजिए हमारा नंबर है hexadecimal में A four five, A four five hexadecimal में, तो पहले हम लोग उस नंबर को उसके बाइनरी इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करेंगे। तो आपको मैंने बताया था कि किसी नंबर का बाइनरी इक्विवेलेंट पाना हो, hexadecimal का बाइनरी इक्विवेलेंट लेना हो, तो हम लोग हर इंडिविजुअल बिट को चार बिट के उसके बाइनरी इक्विवेलेंट से कन्वर्ट करेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा, फाइव को बाइनरी में लिखेंगे ज़ीरो वन ज़ीरो वन, फोर को लिखेंगे ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, और ए मतलब टेन, टेन को बाइनरी में लिखते हैं वन ज़ीरो वन ज़ीरो तो ये हमारा हो गया बाइनरी इक्विवेलेंट अब हम लोग क्या करेंगे, अगर इसको octal में कन्वर्ट करना है तो बस एक चेंज ला देंगे, ये सारे नंबर को एज अ होल मानेंगे और राइट हैंड साइड से आप लोग मतलब अपने सामने मैं बोलूँ राइट हैंड साइड से उसी नंबर को अब जो पहले चार चार के सेट में बना था, अब उसको तीन तीन के सेट में डिवाइड कर देंगे। तो वन ज़ीरो वन देखिए राइट हैंड साइड से एक साथ आ गया, फिर आपका ये लिखने में यहाँ पे मिस्टेक थोड़ी सी इन्होंने कर दिया है। ज़ीरो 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 एक साथ आना चाहिए था, इन्होंने वन ज़ीरो ज़ीरो लिख दिया है तो ज़ीरो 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 यहाँ छोटी सी एक मिस्टेक है इस पॉइंट पे। तो ज़ीरो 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 एक साथ हो जाएगा और उसके बाद वन ज़ीरो ज़ीरो, कोई लोग कंफ्यूज नहीं होंगे, यहाँ पे फाइव वाले में ज़ीरो वन ज़ीरो वन है तो यहाँ पर एक इनका तीन का सेट बनाने पे ये नंबर आपका क्या बनेगा, ये आपका ज़ीरो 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 बनेगा और उसके बाद में आपका zero zero one then one zero one. तो नंबर जो कन्वर्ट इसके हम लोग उसके बाद उसको हम लोग उसके डेसिमल इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करेंगे तो वन ज़ीरो वन आपका फाइव हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो वन वन हो जाएगा, ये नंबर मिस्टेक था, ज़ीरो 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 था तो ये ज़ीरो होगा। तो finally number five one zero five होगा जो octal में आपका होगा, ठीक है। और इसी तरह से अगर मान लीजिए हम लोग नंबर में जा रहे हैं octal टू hexadecimal कन्वर्जन, तो मैंने बताया octal टू hexadecimal या hexadecimal टू octal डायरेक्ट नहीं हो पाता है, पहले उसको हमको बाइनरी में कन्वर्ट करना होता है। तो हम पहले octal नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद उस बाइनरी नंबर को हम लोग hexadecimal में कन्वर्ट करेंगे। तो hexadecimal octal नंबर था फाइव फोर ज़ीरो वन, तो हमको octal को बाइनरी में कन्वर्ट करना हो तो क्या करते हैं, हर इंडिविजुअल डिजिट को हम लोग थ्री बिट के बाइनरी रिप्रेजेंटेशन से रिप्लेस कर देते हैं। तो वन हमारा हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन, ज़ीरो हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फोर का हो जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो एंड फाइव का हो जाएगा वन ज़ीरो वन। अब इस सारे नंबर को जो तीन तीन के सेट में था उसको हम लोग चार चार के सेट में डिवाइड कर देंगे। तो देखिए नंबर हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ये चार जो सेट बना चार के सेट में ज़ीरो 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 वन, उसके बाद फोर टाइम ज़ीरो, फिर वन ज़ीरो वन वन। तो अब ये तीन के सेट में था वो चार चार के सेट में हो गया और उसके बाद बनने के बाद उसको उसके हम लोग बाइनरी हेक्स उसके डेसिमल इक्विवेलेंट से कन्वर्ट करेंगे और हेक्स देखेंगे तो zero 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 one binary जो है वो डेसिमल में वन के इक्विवेलेंट होता है और फोर ज़ीरो ज़ीरो के, और वन ज़ीरो वन वन जो होता है वो आपका होता है इलेवन के इक्विवेलेंट। तो इलेवन को hexadecimal में हम लोग बी से लिखते हैं, तो आप उसको क्या लिखेंगे, इलेवन को बी से रिप्लेस कर देंगे तो नंबर हो जाएगा आपका बी ज़ीरो वन सिक्सटीन, ठीक है। तो हाँ, तो इस अगर किसी नंबर को मान लीजिए आपको दिया हुआ है octal में है और उसके डेसिमल इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इन हम सिंपल प्लेस वैल्यू को डिजिट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसमें आपका क्या होगा, हर बिट को आप लोग प्लेस वैल्यू क्या होती है octal में? Eight raise to the power zero eight raise to the power one eight raise to power two eight raise to power three and eight raise to the power four. तो हम लोग उसकी डिजिट वैल्यू थी five three seven zero two तो इंडिविजुअल डिजिट को उसके प्लेस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हमारा आ जाएगा हमारा उस octal नंबर का डेसिमल इक्विवेलेंट। ठीक है? एक शॉर्ट रिवीजन था इसके बाद आपका अगर वही चीज आपको hexadecimal में करनी होती है तो हम लोग क्या करते हैं, hexadecimal में इंडिविजुअल डिजिट को उसके hexadecimal की प्लेस वैल्यू से, उसकी प्लेस डिजिट वैल्यू को प्लेस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो डिजिट हमारे पास थे five three seven C A, तो इसकी डिजिट वैल्यू hexadecimal में होती है sixteen raise to the power zero, sixteen raise to the power one, sixteen raise to the power two and three and four. तो जो जो इंडिविजुअल प्लेस वैल्यू थी उसको डिजिट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब hexadecimal में सी और ए, आपको ये टेबल याद होना चाहिए, A B C D E F, ये आपका होगा ए मतलब टेन, बी मतलब इलेवन, सी मतलब ट्वेल्व, डी मतलब थर्टीन, ई फोर्टीन एंड फिफ्टीन। इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा hexadecimal इक्विवेलेंट हो जाएगा। और अगर आपका कोई नंबर कन्वर्ट करना है, मान लीजिए कि किसी डेसिमल नंबर को octal में कन्वर्ट करना है, तो ये गाइडलाइंस याद रखिएगा, किसी भी डेसिमल नंबर को अगर octal में कन्वर्ट करना है तो डेसिमल नंबर को एट से डिवाइड करते हैं। अगर डेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना हो तो उसको टू से डिवाइड करते हैं, उसको hexadecimal में कन्वर्ट करना है तो सिक्सटीन से डिवाइड करते हैं। और जितने भी रिमाइंडर आते हैं उसको रिवर्स ऑर्डर में हम लोग लिखते चले जाते हैं। तो एट अगर octal को आपको कन्वर्ट करना है, आपको डेसिमल नंबर को उसमें कन्वर्ट करना है आपको किसमें, octal में, तो आप उसको एट से डिवाइड करेंगे, जैसे एट टू सिक्सटीन और सिक्सटीन के बाद एट सिक्स फोर्टी एट, तो रिमाइंडर सेवन आ गया। इसी तरह ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करेंगे तो एट थ्री ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर टू आएगा और एट जीरो रिमाइंडर थ्री। तो सारे उसको रिवर्स में सेवन थ्री ट्वेंटी सेवन करके आप उस नंबर को रिकॉर्ड कर लेंगे। इसी तरह अगर आपको hexadecimal कन्वर्ट करना है तो यही प्रोसीजर सिक्सटीन के साथ दोहराया जाता है। ठीक है, जैसे टू हंड्रेड फिफ्टीन को अगर आपको hexadecimal में कन्वर्ट करना हो तो सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, सिक्सटीन वन जो सिक्सटीन, रिमाइंडर फाइव आपका आएगा, तो आपका फिर सिक्सटीन थ्री जो फोर्टी एट और रिमाइंडर सेवन, और सिक्सटीन जीरो जो जीरो रिमाइंडर थर्टीन, थर्टीन को हम लोग hexadecimal में डी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये डी सेवनटीन के इक्वल हो गया। तो सारे आपके नंबर प्रोसीजर हो चुके हैं। तो ये।